देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
जयपुर Ajmer के बीच पहली डेमू ट्रेन बुधवार से शुरू हुई। जयपुर रेलवे स्टेशन से सांसद रामचरण बोहरा ने हरी झंडी दिखाकर डेमू ट्रेन को Ajmer के लिए रवाना किया। वहीं आगे जाकर फुलेरा स्टेशन पर केंद्रीय मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस ट्रेन के संचालन से जयपुर से Ajmer जाने वाले और Ajmer से जयपुर आने वाले यात्रियों को काफी सुविधाएं मिलेंगी। इस ट्रेन का सभी स्टेशनों पर ठहराव रहेगा, जिससे यात्रियों का आवागमन आसान होगा। डेमू ट्रेन रविवार को छोड़कर सप्ताह में छह दिन संचालित होगी। फूलों से सजी हुई डेमू ट्रेन जैसी फुलेरा स्टेशन पर पहुंची, क्षेत्रवासियों ने ड्राइवर और गार्ड का स्वागत किया। इसके बाद सांसद और केंद्रीय मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। हम आपको बता दें कि आगामी दिनों में शिरडी के लिए भी ट्रेन का संचालन किया जाएगा, जिसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं।
तिरंगा का भी उद्घाटन किया है और एक इको गार्डन का उद्घाटन करके और यह काम चालू किया है। एक डेमू ट्रेन यहाँ से जयपुर से Ajmer, सवेरे Ajmer से चलकर और जयपुर पहुँचेगी और शाम को पाँच बजे से चलकर और आ, करीब आठ बजे Ajmer पहुंचेगी। तो यहाँ के जितने भी कृषक हैं, यहाँ के मजदूर हैं, यहाँ के दूध वाले हैं, सब्जी वाले हैं, इन लोगों को छात्र हैं, व्यापारी गण हैं, इन लोगों को अपने अपने स्टेशनों से जयपुर आने में और जयपुर से वापस जाने में एक सुविधा का काम होगा। और इसी तरह से हमने यहाँ पर आज सभी स्टेशन प्लेटफॉर्म्स पर लिफ्ट का भी उद्घाटन किया है। एक, दो, तीन, चार, पाँचों स्टेशन पे लिफ्ट का भी काम हुआ है, एक्सलेटर का भी यहाँ पर काम हुआ है। यहाँ का जयपुर स्टेशन का जिस तरह से स्वच्छता का माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो नारा है, उस स्वच्छता में भी जयपुर अपने आप में अपना महक।